जैहन दोस्तों, आज संडे है और मैं 35 किलो मेटर रन करके वापस घर आ गई हूँ चार घंटी 33 मिनट में मैंने 35 किलो मेटर कम्प्लीट किये आप देख सकते हैं कि मैंने ये हाइडरिशिन पैक पैना हुआ है इस पे मैंने एक लीटर पानी डाला और उसमें एलेक्टरणाइट किया एक बिस्किट का पैकेक मैंने अपनी पॉकेट में रखा और फिर मैं निकल पड़ी रन के लिए सुभे चार बच के 40 मिनट में और ये रन कम्प्लीट करके मैं घर आ गई हूँ आप मुझे देख सकते हैं कि मेरे फेस पे कही भी आपको पसीना नहीं दिख रहा है और ऐसा नहीं लग रहा है कि मैं बहुत फटीग हूँ ऐसा क्यूं है क्योंकि मैं लॉंग टिस्टेंस रनिंग मैं बिल्कुल कमफर्टेबल हो चुकी हूँ इस लेक ब्रीधिंग फॉर्मी पट ये मैंने एक दिन में अचीव नहीं किया है साड़े तीन साल हो गए है मुझे एंडुरिंस रनिंग करते हुए रनिंग एक मैडिटेशन की तरह है पर ये उन लोगों के लिए मैडिटेशन नहीं है जो नया नया दौड़ना शुरू करते हैं जब आप नया नया दौड़ना शुरू करते हैं तो शुरू में आपको ये अक्टिविटी यूनो हाड लगती है आपका दम फूलता है सांस फूलती है और आपको लगता है कि कही न कही अंदर आपको तकलीफ हो रही है लेकिन वही टाइम है जब आपने पेशन्स रखना है यह जैसे हम मैं इसको स्ट्रोक कर रही हूं प्यार से वैसे ही आपने रणिंग को प्यार से करना है सलोली और रणिंग में अपने पर विश्वास एवलप होने में ठाइम लगता है कम से कम एग साल लेकिन जैसे जैसे अपर घृते जाते हो उन ईक्सप्रीन होते जाते हो और बहुते जाते हो आप और भी जादा इस रिलाक्स होते हो इस अक्टिविटी में and then it becomes like meditation for you. और फिर उसके बाद आप 6, 8, 12, 24 गंटा भी दौडते रहें आपको पता ही नहीं चलता. क्योंकि तब दौड़ना बिल्कुल ऐसे ही हो जाता है जैसे सांस लेना. Actually दौड़ा ऐसे ही जाता है इसी ease or comfort के साथ. अगर आप long distance running कर रहे हो और आपको तकलीफ हो रही है, आपको effort feel हो रहा है, तो उसे हम सही तरीका नहीं बोलनेंगे दौड़ने का. That is not called endurance running. Endurance running is supposed to be easy, comfortable. हाँ, जब कभी कबार हम race करते हैं, उस समें हम खुड़ा जादा करते हैं. You know, you come out of your comfort zone and you try to give more than 100% in race, but not in training. यह नहीं करना है, तो मैं भी यही करती हूँ, आप मेरा Strava का record देखिए, मेरे सारे run बिलकुल easy pace में होते हैं, पर आप मुझी जब आप race पे देखेंगे, तो आपको विश्वास नहीं होगा, यह वही लड़की है, जो ट्रेनिंग में बहुत दीरे भागती है, ऐसा क्यों? वो इसलिए कि मैं अपने आपको तेज दौडने के लिए कभी कभी ही challenge करती हूँ, जैसे 15 दिन में एक बार, 20 दिन में एक बार, या एक महिने में एक बार, otherwise सिर्फ races में, क्योंकि मुझी अपने अंदर confidence है, कि जब race का time आएगा, मैं तेज दौड सकती हूँ, मुझी रोज तेज दौड कर अपने आपको ये साबीत नी करना पड़ता कि I am good, I know I am good, पर ये confidence डेवलप होने में लग भग साड़े 3 साल का time लगा, मैंने धीरे धीरे रन किया है, बहुत लंबे समय तक, लॉंग डूरेशन तक, धीरे धीरे मैंने अपने आपको डेवलप किया है, अप आपके दिल के अंदर कोई डर नहीं होता, ये डर की मैं तूट जाओंगी, या मैं अपने आपको पुछ नहीं कर पाओंगी, मुझे तकलीफ हो रही है, I can't go beyond this, वो डर जिस दिन आपके अंदर से निकल जाएगा, then running will become like meditation for you, मैं जब ही भी भी रेस में जाती हूं, मैं आपने अंदर डर को आने में देती, ये डर से आगे जीत है कहते हैं, वही बात सच है, running के लिए भी, तो आप अगर running नहीं करते हैं, तो शुरुवात में धीरे-धीरे कीजिए, walk run, walk run करके कीजिए, जिस दिन आप एक घंटा लगातार बिना रुके दौण पाएंगे, एक घंटा भी लगातार दौड़ पाएंगे, eat and run, eat and run, ultra running का यही मंत्रा है, I hope ये वीडियो आपको useful लगा होगा, फिर मिलेंगे मेरे next वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिंद!